हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे eid dawat special sheer khurma. मैंने यहाँ पर tips भी दिए हैं जिससे आपका काम आसान हो जाएगा और आप झटपट बड़े क्वांटिटीज़ में sheer khurma ईद के दिन बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये जो प्रीमिक्स आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ना, इसको आप बड़े क्वांटिटीज़ में बनाकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और महीना भर ये टिक सकता है। जितना चाहे 10 लीटर 15 लीटर का sheer khurma आप इंस्टेंट बना के तैयार कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर पाव कप लिया है पिस्ता। ये सारे मेजरमेंट्स जो मैंने दिए हैं ये 1.5 लीटर दूध के शीरखुरमे के लिए है। आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो सारे इंग्रेडिएंट्स को आपने डबल कर लेना है। यहाँ पे पाव कप पिस्ता को नीम गर्म पानी में भिगो दिया है। पाव कप बादाम, इसको भी आपने नीम गर्म पानी में भिगो देना है। अगर आप गर्म पानी ऐड नहीं करना चाहते, सादे पानी में कम से कम 3 से 4 मिनट आप भिगो दें ताकि अच्छे से नरम हो जाए और स्किन उसकी पील हो जाए। यहाँ पे मैंने लिया है चारोली, मैंने 2 टेबलस्पून लिया था। आप चाहें तो कम ऐड कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा पसंद नहीं है। इसका स्किन मैंने पील नहीं किया था, कुछ लोग पील भी कर लेते हैं तो आप इसको भी सोक कर सकते हैं। 1 टेबलस्पून मैंने लिया है किशमिश, 2 चुटकी केसर को थोड़े से गर्म पानी में भिगो दें। 2 बूंद केवड़ा एसेंस जो कि बिल्कुल ही ऑप्शनल है, अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो स्किप कर दें। और आधा छोटा चम्मच ये है इलायची का पाउडर। आप चाहें तो इस सिर्फ इलायची पाउडर से भी sheer khurma बना के तैयार कर सकते हैं। आधा कप मैंने लिया था रोस्टेड सेवियाँ, ये ऑलरेडी थोड़ी सी रोस्टेड ही आती है, बस हल्का सा इसको अपने ड्राई फ्रूट्स के साथ भून लेना है। पाव कप देसी घी लिया है, देसी घी से फ्लेवर अच्छा आता है। आप यहाँ पे मिल्क मेड या फिर खोए का इस्तेमाल कर सकते हैं। मिल्क मेड मैंने लिया था आधा टिन और शक्कर भी साथ में ऐड की थी, जितना मीठा आप चाहें उतना ऐड कर लें। अब यहाँ देखिए बहुत अच्छे से ड्राई फ्रूट सोक हो गया है। 1 घंटे के बाद मैंने स्किन पील कर लिया है। पील करने के बाद उसको इस तरह से स्लाइस कर लें। आप चाहें तो चॉपिंग बोर्ड के ऊपर स्लाइस कर लें या फिर ड्राई फ्रूट का स्लाइसर आता है, उससे तो बहुत काम आसान हो जाता है। ऑलरेडी ड्राई फ्रूट्स भीगे हुए होते हैं तो बहुत जल्दी जल्दी ये स्लाइस हो जाता है। इसको एक कपड़े पे बिछा लें और अच्छी तरह से सुखा लें। जितना ज़्यादा ये ड्राई होगा उतना क्रिस्पी भी होगा और ज़्यादा दिन टिकेगा। मैंने उसको ड्राई नहीं किया था क्योंकि मैं इंस्टेंट ही sheer khurma बना रही थी। यहाँ पे मैंने पहले पाव कप घी को अच्छे से गर्म कर लिया है। जब ये गर्म हो जाए फ्लेम सबसे पहले लो कर ले, बिल्कुल भी गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का सा मेल्ट हो जाए तब आपने इसके अंदर सेवियाँ, कटे हुए बादाम और पिस्ता ऐड कर लें। और चारोली भी इसी समय मैंने ऐड किया था। किशमिश आपने अभी ऐड नहीं करना है क्योंकि वो जल जाता है। बिल्कुल लो फ्लेम पे 3 से 4 मिनट बस इसको हल्का सा आपने भून ही लेना है। जैसे ही कलर थोड़ा सा लाइट पिंक या गोल्डन होता है ना, सबसे पहले गैस का फ्लेम आपने ऑफ कर लेना है क्योंकि बहुत जल्दी ये जल जाता है। यहाँ देखिए कलर चेंज हो गया है, गैस का फ्लेम ऑफ कर लें और इसको फिर अपने चलाते रहना है ताकि नीचे लग के जले नहीं और कलर डार्क नहीं हो जाए। चाहे तो गैस पे से उतार के नीचे रख ले, फिर इसमें छुआरे यानी कि डेट्स और किशमिश ऐड कर ले, थोड़ा सा मिक्स कर ले। आप चाहे तो ड्राई डेट्स भी ऐड कर सकते हैं। और फिर ऊपर से लास्ट में मैंने आधा चम्मच इलायची का पाउडर और 2 बूंद केवड़ा एसेंस ऐड किया था।
मिक्स कर लें। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे ये प्रीमिक्स बन के तैयार है। इसको बिल्कुल ठंडा कर लें। इसके अंदर सब कुछ ऐड किया है हमने, इवन इलायची पाउडर भी ऐड कर लिया है, खुशबू के लिए सब कुछ ऐड किया हुआ होता है। बस आपने इसको स्टोर कर लेना ठंडा करने के बाद और फिर आप इसको सिर्फ उबले हुए दूध में ऐड कर लें और आपका sheer khurma बन के तैयार हो जाएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे डेढ़ लीटर दूध को उबालने रख दिया है। नीचे मैंने थोड़ा पानी ऐड कर लिया था ताकि कच्चा दूध है लग के जले नहीं, और इसको आपने चलाते रहना है। अच्छी तरह से चला लें, हाई फ्लेम पे बीच बीच में मिक्स कर लें ताकि नीचे लगे नहीं। जैसे ही तेज़ी से उबाल आ जाए सबसे पहले फ्लेम लो कर लें और फिर आपने इसमें जो हमने किशमिश बादाम जो रोस्ट किया था सेवियों के साथ सारा वो ऐड कर लिया है। अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद जब इसमें तीन से चार मिनट उबाला आ जाए ना, लो फ्लेम पे कुक कर ले ताकि सेवियां और बादाम थोड़े से कुक हो जाए, बादाम पिस्ते जो ऐड किए हैं। और फिर आपने इसके अंदर ऐड करना है कंडेंस्ड मिल्क। तो कंडेंस्ड मिल्क मैंने आधा टिन ऐड किया था। इससे थिकनिंग अच्छी मिलती है, क्रीमी और रिच बन जाता है। और शक्कर जितनी आप मीठा खाते हैं उस हिसाब से एडजस्ट कर लेना। मैंने आधा कप ऐड किया था। और लास्ट में मैंने ऐड किया है केसर भिगोया हुआ पानी जो हमने बनाया था। आप दूध में भी भिगो सकते हैं, मैंने उसको गर्म पानी में भिगोया था। देखिए यहाँ पे कलर भी चेंज हो गया है और एक रिच टेक्सचर आ गया है इसको। मिल्क मेड से बहुत अच्छे से थिक भी हो गया था ये। आप चाहें तो उसके जगह पे खोया ऐड कर सकते हैं। उस केस में आपने चीनी थोड़ी सी ज़्यादा ऐड कर लेनी है क्योंकि खोए में जो है वो चीनी नहीं होगी। और दो से तीन मिनट कुक करने के बाद हमारा sheer khurma बन के तैयार है। लग रहा है ना टेम्पटिंग, बहुत टेस्टी बन के तैयार हुआ था ये। तो प्रीमिक्स जो मैंने आपको बताया उसको आप कम से कम महीना भर स्टोर कर सकते हैं। आपका जब दिल चाहे आप sheer khurma बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई करिएगा और हमेशा की तरह रेसिपी अच्छी लगे ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. Bye.